हेलो गाईज, वेलकम टू आर चैनल, मिस्टर सनलाइट और आज सनलाइट के इस एपिसोड में हम बात करेंगे गण्यान मिशन के बारे में और उसकी क्या-क्या नीड्स हैं और अपडेट अभी क्या निकल के आ रहे हैं और किस तरीके से इंडिया अपने पाइलेट्स को जो ह मरेंदर मोदी जब 15 अगस 2018 को स्पीज दे रहे थे तो उन्होंने एक मैंशन किया ता कि इंडिया बहुत जल्द अपना एक मिशन करेगा जिसका नाम हो गगणियान जिसमें इंडिया अपने ही इंडियंस को जाने की अपने पाइलेट्स को स्पेस में भेजेगा तो स्पेस स्पेस होता है जहां पर आपका घर है यहां से 400 किलोमेटर उपर काफी लोग समझ रहे होंगे स्पेस एक जगह है स्पेस तो बहुत बड़ा है अब इतना उपर तो हम जाएंगे नहीं स्पेस तो तो 36,000 किलोमेटर उपर भी हम अपनी सैटलाइट को भrage ते हैं लेकिन वहां अपने जो व्यानमाट्स हैं एस्ट्रोनॉट नहीं बोलूगा व्यानमाट्स बोलूगा क्यूं बोलूगा व्यानमाट्स रहेंगे कुछ रिसर्ज भी करेंगे और बहुत ही मजदार बास हो जाए और यह बहुत ही appreciable बात होगी हर एक मीडिया चाहे वो इंडिया का मीडिया हो चाहे वर्ल्ड का मीडिया हो हर मीडिया इससे cover करेगा और यह बहुत ज्यादा appreciation की बात हो जाएगी इस रो के लिए और इस रो को एक बहुत अच्छा boost मिलेगा इस सब चीजों से तो दोस्तो थोड़ा सो और डिटेल में पढ़ते हैं कि यह है क्या गगनयान मिशन है क्या गगनयान मतलब sky vehicle जैसे गगन मतलब होता है कि अकाश तो अकाश में यान मतलब हो जाता है कोई ना कोई यसे vehicle हो गया गाड़ी हो गई तो एक ऐसी vehicle हम बनाएंगे चुकि अकाश में मुद्वाएगी याने कि एक तरीके से मान लिए जे कि हमारे लोगों को रोकाश में ले जाएगी अच्छा तो इशारी क्राफ्ट डिजाइन कर दिया गया है और बहुत अच्छी capabilities के साथ पहले जैसे यहां से आप जाना है space space में जाना है तो यहां से आपको पहले space में जाना पड़ेगा वहां से फिर अपने country में वापिस आना पड़ेगा तो country में कैसे वापिस आएंगे गहां चीबिए देखवा हूं क्याइश है जो कुछ ऐसी देखी गां अंत्रिक्ष में आर्फ में लाय questionnaire से यहां से दोस्तों प्यारों यह इस अंगे समया, यहां rend कर लेगा तो वहां से फिर हमारे जो ships होंगे उसी टाइम पर उन लोगों को ground पे ले आएंगे तो ये सब इतना बड़ीया mission होने वाला है लेकिन इसके लिए बहुत जादा research लगी थी और 2008 से इस पे काम शुरू हो गया था दोस्तों 2008 से जो है इस पे काम शुरू हो गया था क्योंकि इस mission के अंदर आपको लगने वाले करीबन दस हजार करूर रुपे यानि कि समझ रहे हैं ना दस हजार करूर रुपे उतना होता है जितना इस तो एक साल का budget है तो अगर इतना एक साल का जो budget होगा अगर उसे एक ही mission अपने डाल देगा तो उसके लिए थोड़ा एक तो political आपका system बहुत जादा रोबस्त होना चाहिए जैसे भी सरकार हमारी पूर बहुमत में तो वह कुछ भी कदम ले सकती है और थोड़ी बार अर्जवस्ता भी सही लग रही है तो हम ऐसा काम कर सकते हैं लेकिन अभी आप कहोगी कि कॉर्णा ध्यान देना होगा आने वाले missions में पहले तो कि हम इसमें चार पाइलेट्स अपने भेज रहे हैं तो चार पाइलेट्स की ट्रेनिंग तो हमारी रश्या में चली रही है और थोड़ी बहुत अगर कोई कमी बचेगी तो फ्रांस न भी कहा है कि हम आपकी मदद करेंगे तो इसमें हम हम्मारे में पैलेट्स जाएंगे ही को एक रोल्मो डिर्वा याने कोई बहुत आपकी में चाहेंगे यह में और लोल्ल की एक बहुत अच्छी बात लगी मुझे इस mission की और जैसे की होता है ना कि अब काफी बार अगर तीन लोग भी है तो ऐसे चीजragen होती हैं जो मशीन को जादा तर दिखाई देती हैं और जो इंसान होता है उससे जादा तर नहीं दिखाई दाती और नहीं दिखती हैं स्पेस में क्योंकि एक तो अलग महौल होगा आपको चलो ट्रेनिंग दे भी दिए लेकिन आप जा तो पहली बार रहे ना तो इस हिसाब से हमने इसरो ने क्या किया एक हुमनाइट जो भी डिजाइन किया गया वियो मित्रा आपने सुना होगा न्यूस मा आया होगा और 2020 के अंदर 22 जनवरी को ये कहा गया कि वियो मित्रा भी इसरो में जो तीन लोग जाएंगे न हमारे तीन पाइलेट जाएंगे जाब आज पाइलेट जाएंगे उनके साथ ये भी जाएगी और इसका काम क्या होगा इसका काम होगा देखिए, इसका काम होगा, krioo healthcare को ध्यान में रखना radiation measures यानि की देखिए, वहाँ पे बिल्कुल एक तो thermal radiation आती हैं और काफी sun की radiation भी आती हैं क्यों कि हम तो earth में लाते हैं तो uv rays में protect कर लेती हैं लेकिन वहाँ पे तो space में खुला ह उसमें डिपेंड करेंगी वो सब जो भी चीज़ें होंगी यह वियो मित्रा समालेगी और वार्निंग्स भी है मदब समय लीज़े जैसे कभी कुछ हो जाता है जैसे कि आपका स्पेस्क्राफ्ट होता है जो या फिर जो कैपसी उसमें करकर कोई कोई डिफेक्ट आ गया इन्वार्मेंटल चेंज़े बदल गए कुछ ऐसे टेंप्रेशर और टेंप्रेशर चेंज हो गया अंदर बाहर का तो उसे आपसे जो वार्निंग्स होगी ना वह भी वियो मित्रा हेल्प करेगी हमारे जो वियो मॉट्स होंगे उसको दोस्तों मैं आ आपसे आप भारती हैं तो आप यह बोलिए मुझे वियोनमाट बनना है क्योंकि वियोनमाट इंडिया को रिप्रेजेंट करता है इंडियन एस्टोनौट को रिप्रेजेंट करता है लेकिन तब भी दोस्तों आपके मनने एक सवाल आ रहा होगा कि यार इतना सब कुछ हैं नावik हमारा मिशन था काटू सैट हमारा मिशन था तो ऐसी सटलाइट को बनेफिट देंगे आने तस शो पंद्रा सा लो में चंद्रयान मिशन हमारे एक्स्पोर्ट वरेशन मदद देगा तो उसह जिसाब से तो हमदद में रहे थी कि हम खर्चा भी बहुत कम कर रहे हैं। बहुत मिल रहे थी, समझे है ने ना, मदद हमें मतलब बहुत मिल रहे हैं, । म offers बहुत तो कम कर रहे हैं। कुछ मिलेगा यह नो हम खाली साथ दिन के लिए वहां जाएंगे, और वापिस आ जाएंगे और 10,000 करोपे खर्च कर देंगे, नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं है, 10,000 करोपे जो आप इसमें खर्च करेंगे, वो कुछ ऐसा होगा, तीन फेजिसम होगा, पहले दो फेज तो ट्राइल फेज होगे, जैसे कि अभी बताया जारा है कि दिसंबर, अभी कॉर्णा वैरस रहा है, दिसंबर के अंदर, अनक्रीवड, मतलब कि सिर्फ मशीन जाएगी उपर, जो हमारी मशीन डेपलप किये, ताकि हम टेस्ट कर सके कि ये इतना लोड ले सकती है कि नहीं, और सब कुछ तो पहला ट्राइल तो होगा, अगर सब कुछ सईरा, नहीं तो पोस्टमन होजाता है, तो फिर तो मैं आपको अपडेट करी दूँगा, और उसके बाद, जुलाई 2021 में भी एक और जाएगा, और आखरी में फिर हम जब अपने पूरी संतुष्टी हो जाएगी, हमें पुरा सैटिस्फेक्शन हो जाएगा, ताकि वो रिसर्च जो भी उनको करना है, वो करे, तो आप देखिए, इंडिया को समझा कहा जाता है, इंडिया को अगर आप वेस्टन कल्चर में जाएगे, वहाँ देखेंगे, इंडिया इस अमंग्स डेपलपिंग कंट्री और वहाँ की इस नीदल नेंड्स है, चेक रिपबलिक है, और आइसलेंड है, इंगलेंड है, सब कं इनके मन के अंदर एक धारना होती है, जो वेस्टन कल्चर है, यह सूचता है कि इंडिया इस लाइक पूर कंट्री, तो यह हमारे एक स्टेटर्स को विल्कुल एक तरीके से बूस्ट करेगा कि हम ऐसा नहीं है, हम थोड़ा बहुत अपने आपको अब टेक्नलोजी की तरफ हम अपने आपको मोड रहे हैं, हमारा जो सेक्टर है, आर एंडी सेक्टर इंक्रीज हो, आर एंडी सेक्टर यानि की जो रिसर्च एंड डफलोप्मेंट होता है, ना कि कि इतना पैसा एक देश उस पर खर्च कर रहा है, तो वो इंक्रीज होगा, और काफी लोगों को जो मी मिशन है, आप 10,000 लगा रहे हैं, लेकिन आप कुछ इजट भी तो कमा रहे हैं, कभी वार इजट is more greater than आपको कोई फायदा हो, तो उससे बहुत ज़्यादा अच्छी बात होते हैं इजट मिलना, तो वही एक आपका स्टेटस क्या है, आपको लोग के इस नजरी से देखते मतलला पुरा विश इसका लोऊ हा मानता है, तो मैं शुचता हूँ कि आप बिलकुल ये इंडिया जो softpower ना, कि जो दुनिया है, इंडिया के बारे में क्या सोच रहागी, उसे soft power कहते हैं, कि इंडिया अपने आपको क्या दिखाता है, peaceful country, तो वो उसको बढ़ावा देगा, और हमारी नेवर रूड में हमें बिल्कुल एक बूस्ट देगा चाइना को भी लगेगा यार कि यह बिल्कुल एक अच्छा काम कर रहा है यानि कि इनके वास ऐसी टेक्नलोजी है काफी बूस्ट मिलने वाला है हमारे फिर हम काफी मदद कर सकते हैं अपनी आसपास ती कंट्र अगर आपको अच्छा लगा और प्लीज इसे शियर जरूर करेगा को कि अगर हम शियर करते हैं तो लोगों को भी इसके बार है पता चलेगा और आपके आसपास आपके मम्मी डैडी को या फिर आपके दोस्तों को आपके फैमिली मेंबर्स को ताउताई को सब को पता लगन अपनी पूजिशन को कैसे इंप्रूफ कर सकता है थैंक यू एंड डिस इस एंड आफ दे अनेलाइस थैंक यू और आइस डे अहेड़